इसके अलावा भी चाहे वो कॉरिंटीन सेंटर में डूटी देना हो चाहे स्कूल में खाना बाटना हो इसकूल में वैक्सिन लगवाना हो इविन हवाई जाज हुआ एडे पर डूटी देना हो रास्ते में Mass Enforcement हो तो हर जगा जिविन वॉस्पिटल से डूटी लगी टीचर्स ने अनप्रेसिडेंटेट काम किया इस पेंडेमिक के दौरान और सिर्फ ऐसा नहीं है कि जिस टीचर की डूटी लग देई वो अब बस उस डूटी में रहे जिन टीचर्स ने पेंडेमिक की डूटी की उन सबने अपना मूल करतभी भी बहुत श्रांदार तरिके से निभाया उन्होंने अपनी पढ़ाई बच्चों की ऑनलाइन जारी रखी वो भी एक ऐसे समय में जब अचानक ऑनलाइन टीचिंग उनके सर पे आ पड़ी थी क्योंकि सब की सबकी प्रेटिस ऑफलाइन टीचिंग की थ कि खुद को भी एक्सपोजर नहीं था बच्चों को भी नहीं था उस सब के बीच ऑनलाइन एजुकेशन भी जारी रखी माइग्रेशन बहुत हुआ लोगों की जॉब्स कहीं लोग एक कालोनी से दूसरी कालोनी चले गए एक राजी से दूसरी राजी चले गए वैसे में बच्चों को ढूंड ढूंड के लाने का काम तीचर्स ने किया कि कई देखने को मिला कि लोग चतिसगर्ड महाराष्ट विहार वापस चले अपने नंबर ढूंडा कुछ बच्चों ने जब यह कहा कि हम पढ़ाई छोड़ दे रहें तो हमारे बीच में ऐसे भी टीचर्स के जन्हों ने प्रिंसिपल निकले जिन्होंने अपनी स्टाफ के साथ बात्चीत करके, अपने खर्चे पर बच्चे को डिली में रुकाने की विष्था की उसको टिकेट दिया, क्या इसको यहार रुक्वाया एसे भी लोग निकलें जो ह heavenly teachers ने जो आप किया कि उन्हें पता चला कि कुछ बच्चों के पास में ऐसा ह spectrum it운 के पास किसीफी बास मुबाइल तो थिए लेकिन डेटा नहीं हो पाई तो अपनी सेलरी से अपने बच्चों की सेलरी से डेटा लोगों ने बच्चों के मोबाइल चार्ज कराई हैं इतना महांकारी टीचर्स ने किया है इतना भी किया है कि परिवार में बात करके अपने स्कूल के सो डेड़ सो दो सो बच्चों के लिए उनका जिकर मैं करूंगा टेबलेट्स लाके दिए अपने बच्चों के लिए, तो यह सब ग्रेट उर्क हमारे टीचर्स ने किया है, और पेंडमिक के समय में ऐसावित किकि ईकोड़्स का दरजा जो गुरू का रखा गया है, और यह माना गया है कि जो कभी ने भी का था कि गुरू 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 न आपने गोविंद दियो बताए तो पहले गोविंद से आगे भी गुरू को रखना है यह सही माइने में हमारे टीचर्स ने उसकी भूनिका निभाई है मैं शिक्षक दिवस्क के अवसर पर सभी टीचर्स को नमन करता हूं और साथ साथ आप सब के सामने के माध्यम से बताना साहता हूं कि साल का जो टीचर्स अवार्ड रहेगा पांच सितंबर के अवसर पर वो भी विशेश रहेगा इससावाड में कुछ चीजें हमने चेंज की क्योंकि पहले जो टीचर्स अवाड होते थे वह एक लेवल के परफॉर्मेंस पर जाले होते थे और उसी पर फिल्ट की रूप मना जाता था हमने उसको बड़े ग्रांट फंक्शन में कहा कि जैसे हम टीचर्स हमारे स्टार है तो उस तरह से करते रहे हैं इस साल हमने 103 अवार्ड को बढ़ा के 122 कर दिया साथ साथ में क्योंकि हर टीचर कुछ ना तुछ भूमिका निभा रहे थे तो पहले ए साल हमने उसको यह कहा कि जो साल से साथ में काम कर रहें सिटिचिंग सेक्टर में हैं उनको यृवाड दिया जा सकता है गैस टीचर को हमेशा यeton बना जाता थे श्मक्रावेश को तो एकाद को यह डिया जा सकता है लेकिन आंतोर पर नहीं होता था हमने गैस टीचर प्राइवेट स्कूल के भी कुछ टीचर्स को होता था लेकिन बहुत कम हमने गैस्ट टीचर प्राइवेट स्कूल टीचर पर्मानेंट टीचर्स सबके लिए यह अवार्ड खोल दिया साथ साथ में तो एक बड़ा चैलेंज है कि एक स्कूल में 300 बच्चे यह पस्कूल में 300 बच्चे frankly कूल मिलाके वहां नए प्राइंश और करे mm अगे रहते तरह का काम करने वाले टीचर को आवर्यड में अफसर मिल सकें। 2-3 साल पहले हमने मैं बहुत सुर्प्राइज इस्पेक्शन पर जाता रहा हूँ और मुझे बहुत अधुत काम करने वाले टीचर मिलते रहे। तो 3 साल पहले एक आवर्यड जो किया था। इस तरह की वेरी सर्थाय विजित में जो बहुत एक्स्टावडरी काम करने वारे टीचर्स मिलते थे उनको हम आइडिटिफाय करके आवार्ड देते थे दो टीचर्स को इस साल हमने फेस ऑफ डियोई फेस ऑफ डिरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के नाम से दो आवार्ड और टीचर्स के जिसमें कोई भी टीचर बहुत उलेखनी एक काम कर रहे हैं वो जरूरी नहीं के पढ़ाने को लेके हो या अपने कैलकुलम को डिल्ट डिलीवर करने के लिए हो लेवस को कुछ भी उलेखनी काम कर रहे हैं जिससे हमारे शिक्षा विभाग का मान सम्मान बढ़ अप्लाई कर सकते थे यह अच्छा काम करने वाले टीचर को मोटिवेट करने के दिशा में बाधा थी तो इस पार वो रेस्टिक्षन भी हटा दी कि कितने ही टीचर एक स्कूल से अप्लाई कर सकते थे और साथ साथ में यह क्राइटीरिया बनाया कि कोविंट के दोरान जिन सो लोग एपलाई करते थे तो कि इतने सारी रेस्टिक्शन थी और उसमें से एक सो तीन अवार्ट दिये जाते थे इस बार खुशी की बात है कि ग्यारे सो आठ एप्लिकेशन आई और ग्यारे सो आठ मैंसे फिर हमने एक सो बाइस अवार्ड हमारी कमेंटीज ने सेलेक्ट कि हैं तो मैं उन टीचर्स को जिन्हें यह वार्ड दिये जा रहे हैं बहुत-बहुत शुबकामना है देता हूं और कल इसका एक वशेश समारों करके हम उनको संभानित करेंगे इसमें हम आपको अलग से प्रेश्टिस के साथ साथ एक एक टीचर की डिटेल दे देंगे ताकि हैं कि आपको विवरन मिल सके उन टीचर का उनके लेखनी काम का और उसके साथ विवरन के साथ हम अलग से नमबर्स हम अपने मीडिया कीम को दे रहे हैं अनिल जी और लले जी वगएरा के पास में रहेंगे तो आपको इन 122 टीचर्स में से किसी का नंबर चाहिए आप ही अपनी लिया है कि टीचर्स ने बहुत उलेखने काम किया है तो अपने मीडिया के माध्यम से लोगों तक ये काम भी पहुंचाएं और साथ-साथ उनके प्रती सम्मान उनके प्रती एक आभार भी कल अगर अख़वारों में टीवी चैनल पर देखने को मिले तो और उनका मान सम्मान बढ़ेगा उनके वो बढ़ेगा उनका उनको हौसला बढ़ेगा जो मैंने दो फेस ऑफ डी ओई अवार्ड मैंने बोला था आपको दो टीचर्स इनको इस पार फेस ऑफ डी ओई पहली बार फेस ऑफ डी ओई अवर्ड के लिए चुना गया है उनके से एक का नाम तो आपने बीच में भी सुना होगा राजकुमार जी है जो सितार वादक भी ने हमारे स्कूलों में शिक्षा के साथ साथ और उन्होंने 32 गंटे तक 32 गंटे 20 मि बिशा इसलिए फेस ऑफ डी के तहत उनको भी इस बार हम स्पेश़्ट टीचर अवाड दे रहे हैं इस वर्ष का और साथ ही एक और हमारी कीचर सास्थी 이용 है ळसमन और्याजी यह सुमन रोडा जी के बारे में भी हमएं पता चला है यह दिली क् Event के रीट कुछ समय उनिवस्टीज में पढ़ा के स्कूल में टीचर बनने का फैसला किया और काफी लंबे अस्ते से हमारे साथ टीचर की रूप में काम कर रही है mathematics की expert रही है और यह अपने initiative से ऐसा नहीं कि government ने को initiative लिया क्योंकि खुद IIT से हैं तो अपने बच्चों को competitions की की तैयारी कराती रही है और इनके पढ़ाए हुए 23 बच्चों ने पिछले साल जेई मेंस और पांच ने जेई advance क्लियर किया यह इनकी बहुत बड़ी उपलब्दी है और सिर्फ इतना नहीं बलकि यह अपनी salary का एक हिस्सा रिजर्व रखती हैं ऐसे बच्चों के लिए जो competition की तैयारी कर रहे हैं और अगर उनको कुछ financial जरुद पड़े तो वो अपनी तरह से मदद करती है अपनी salary में से सेविंग करती है तो इसलिए सुमन अरोडर को भी face of DOE के award से सरकार संबानित कर रहे हैं इसके अलावा जो special award मैंने कहा दो जो मुझे अलग-अलग visits के दोरान teachers मिलते हैं विशेश काम करते हुए उनका भी मैं जिक्र कर देता हूं भारती कालरा जी है हमारी एक wise principal है एक school में रोणी के उनके school में भी जैसा जाहिर है सब लोग face कर रहे थे बच्चों के पास में tablets या mobile phone की दिक्कत हो रही थी तो यह पात उन्होंने अपने घर पे की और उन्होंने अपने परिवार के साथ मिलके और परिवार के बच्चों ने अन्य लोगों के साथ मिलके 321 बच्चों के लिए mobile वो जो tablets है वो उपलब कराई ताकि उनकी online classes अच्छे से चल सकी बहुत उलेखनी काम किया और जैसा मैंने कहा क कि बहुत सारे लोग इधर से उधर शिफ्ट हुए कोविट के दौरान कोई जुगी में यहां रहता था फिर उसका किराया बंद हो गया उसका उसके आमदनी बंद हो गई वो कहीं और चला गया उसकी नौकरी छूट गई वो कहीं और जाकर रहने लगा तो हमारी एक टीचर है इरानी भारत दौच जी इन्होंने कोरोना के दौरान ओनलाइन क्लासिज जब लेनी शुरू थी तो इन्हें पता चला इनके कुछ बच्चे ऑनलाइन नहीं आ रहे हैं ऐसा तो बहुत टीचेस ने किया कि उनको ढूंडने की वुजिम चलाई लेकिन इन्होंने अपने छ बच्चों तक पहुंची फिर उनके बच्चों को सारहना की कि आपका बच्चा पढ़ने में अच्छा है आप ऑनलाइन पढ़ाइए बहुत उलेकिने काम किया इनोंने इनको भी विशेश परस्कार के रूप में इस साल टीचर अवाट दिया जा रहा है तो यह सारी डिटे चाहींगा दिल्ली के लोगों से और सभी देश के लोगों से कि हम जो भी हैं हमारे टीचर का बहुत योगदान है तो कल टीचर्च जे के अवसर पर कम से कम अपने एक टीचर को फोन करके धन्यवाद ज़रूर करें जादा को कर सके और अच्छा है लेकिन दिल्ली का हर कि ये जिम्मेदारी ज़रूर निभाए कि कम से कम अपने एक टीचर को फोन करके उनके पती आभार ज़रूर वेख करें इसलिए हम इसको शिक्षपों के पती आभार दिवस के रूप में मना रहे हैं कल के दिन को ये मुझे अफ़्ार देखती रहिए डीवी भारती समचार न